कंगना रनोट के शो लॉक अप सीजन 2 को लेकर ओडियंस में बेहर उत्सा है। इस शो में कौन-कौन से सेलिब्रिटी कंटेस्टेंट हिस्सा लेंगे ये हर कोई जाना चाहता है। अब निम्रत के बाद इस कंटेस्टेंट ने भी कंगना के शो से पल्ला जाड़ा। खत्रों के खिलाडी के अलावा अगर किसी शो को लेकर ओडियंस उत्साहित है तो वे हैं कंगना रनोट का रिलिटी शो लॉक अप है। इस विवादित रिलिटी शो के पहले सफल सीजन के बाद अब ओडियंस को दूसरे सीजन का बेसबरी से इंदजार है। कंगना के लॉक अप सीजन 2 में हिस्सा लेनी के लिए अब तक कई सितारों के नाम सामने आ चुके हैं। इस शो के लिए निम्रित को और अहलू वालिया का नाम भी सामने आया था। हालाकि छोटी सरदार्नी एक्ट्रेस ने अपने इंटर्व्यू में इस बाद को क्लियर कर दिया था कि वे बैक टू बैक कोई रियलिटी शो नहीं करना चाहती। अप निम्रित के बाद एक और बिग बॉस कंटेस्टेंट को लोग अपसी जन्दो का हिस्सा बनने में कोई दिल्चस्पी नहीं है। ये बिग बॉस कंटेस्टेंट नहीं करेगा कंगना का शो शेव ठाकरे। अर्चना गौतम सहित कई बिग बॉस कंटेस्टेंट के नाम क गंगना रनोट के विवादित शो लौक अप के लिए सामने आ रहे थे। इन्ही नामों में से एक नाम बिग बॉस की सेकंड रंजर प्रियंका चहर चौधरी का भी था। ऐसा कहा जा रहा था कि उडारिया एक्ट्रेस कंगना के लौक अप में बंध होंगी। अग बिग बॉ प्रियंका का इस वक्त शो का हिस्सा बनने में कोई दिल्चस्पी नहीं है, क्योंकि इस वक्त वेह फिल्म और वेब सीरीज पर ज्यादा फोकस कर रही है। अब तक कई सितारे हैं जो साब तौर पर इस बात से इंकार कर चुके हैं कि मेकर्स ने उन्हें शो में हिस्सा लेन के लिए अप्रोच किया है। प्रियंका निम्रिक से पहले अर्चना ने भी ये क्लियर किया था कि वे लौक अप सी जन दो का हिस्सा नहीं बन रही हैं। इसके अलावा उर्पी जावेद का नाम भी लौक अप सी जन दो के लिए सामने आ रहा था लेकिन उन्हें भी ये में उन्हें देखने को नहीं मिला. इस बार ने शो उन्ना से दिनों का नहीं, बल्कि बिग बॉस की तरह 90 दिनों का होगा. इस बार एता कपूर का विवादित शो टीवी पर आने वाला है. लॉक अपका सेट फिलहाल बन रहा है. रिपोर्ट्स की माने तो इस शो के शूटिं मिट मार्च में शुरू होगी.